सुप्रभात बच्चों, आज हम सीखेंगे Highest Common Factor के बारे में, ठीक है ना। पिछले लेसन में हमने सीखा था फैक्टर क्या होते हैं और आज हम सीखेंगे Highest Common Factor क्या होता है। तो चलिए हमारी याददाश्त ताज़ा करने के लिए एक उदाहरण लेते हैं। एक किसान अपनी फसल को व्यवस्थित तरीके से संभाल कर रखने के लिए एक गोदाम में रखना चाहता है। वह अनाज की बोरियों को ट्रक से गोदाम तक ले जाने के लिए एक ट्रॉली का इस्तेमाल करता है। ये ट्रॉली एक बार में 12 बोरियां यानी 12 बैग्स ले जा सकती है। तो वो बोरियों को गोदाम में किस प्रकार जमाएगा ताकि उसे रखने और गिनने में आसानी हो? जैसा कि हम जानते हैं, फैक्टर्स हमें वस्तुओं को अलग-अलग तरीके से व्यवस्थित रखने में मदद करते हैं। इस तरीके से हर पंक्ति में वस्तुएं समान संख्या में आती है। तो चलिए हम 12 के फैक्टर्स निकालते हैं। 1 multiply by 12 equal to 12, 2 multiply by 6 equal to 12, 3 multiply by 4 equal to 12, है ना। तो 12 के फैक्टर्स है 1, 2, 3, 4, 6 और खुद 12 भी, ठीक है। तो यदि हमेशा 12 बोरियां आती तो किसान उन्हें इनमें से किसी भी तरह जमा सकता है। एक कतार में 12 बोरियां, ठीक है ना, एक लाइन में 12 बोरियां, या दो पंक्तियां हर एक में 6-6 बोरियां, या तीन पंक्तियां हर एक में 4-4 बोरियां, या चार पंक्तियां हर एक में 3-3 बोरियां, या छह पंक्तियां हर एक में 2-2 बोरियां, या 12 पंक्तियां हर एक में एक-एक बोरी, ठीक है ना। यह सब हमने पिछले लेसन में देखा था। इसके बाद उसने अनाज की बोरियों को गोदाम तक ले जाने के लिए एक और ट्रॉली खरीदी। ये बार ये ट्रॉली एक साथ 16 बैग्स ले जा सकती थी। तो अब वह अनाज की बोरियों को गोदाम में किस प्रकार जमाएगा ताकि उसे रखने में और गिनने में आसानी हो? पहली ट्रॉली 12 बैग्स ले जाती थी, ये 16 बैग्स ले जाती है। तो पहले 16 के फैक्टर्स निकालते हैं। 16 के फैक्टर्स है निकालने के लिए मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज करते हैं। 1 multiply by 16 equal to 16, 2 multiply by 8 equal to 16, 4 multiply by 4 equal to 16। तो 16 के फैक्टर है 1, 2, 4, 8 और 16, ठीक है ना। तो अगर 16 वाली ट्रॉली से सामान आए तो किस तरीके से जमा सकते हैं? 1 इंटू सिक्सटीन, यानी एक पंक्ति उसमें 16 बैग है, दो पंक्ति जिसमें 8 8 बैग्स हो, 4 पंक्तियां हर एक में 4 4 बैग्स हो, एट पंक्तियाँ हर एक में टू टू बैग्स हो या सिक्सटीन पंक्तियाँ हर एक में वन वन बैग हो, सभी में एक साथ सिक्सटीन बैग रखे जा सकते हैं। पर गोदाम में कभी बारह बोरियाँ आ सकती है तो कभी सिक्सटीन आ सकती है, क्योंकि दो दो ट्रॉली उसके पास है ना, कभी उसने ये ट्रॉली ली कभी ये ट्रॉली, तो ये तो गड़बड़ हो जाएगी। तो किस तरीके से उसे जमाना चाहिए? तो यदि वह दो कतार बनाता, दो पंक्तियाँ बनाता है, हर एक में एट एट बैग्स रखता है, तो इसमें तो पूरी सिक्सटीन बैग्स आ जाएंगे, ठीक है ना। तो ये तो ठीक है, पर अगर उसने इसी पंक्तियां बनाई, दो पंक्तियां बनाई और वो ट्वेल्व बैग की ट्रॉली से अनाज के बोरे लाया, तो पहली पंक्ति तो भर जाएगी, दूसरी पंक्ति में सिर्फ चार ही बोरे रहेंगे, एट यहाँ पे और फोर यहाँ पे। तो अगर सिक्सटीन की ट्रॉली यूज करी तब तो सब चीज ठीक है, बट अगर ट्रक भर के आया उसने बारह की ट्रॉली यूज करी तो चार छूट जाएंगे, ठीक है ना। तो कैसी व्यवस्था हो सकती है ताकि वो दोनों ट्रॉली को यूज कर सके और कभी भी ऐसी चीज खाली ना छूटे। तो हम लिखेंगे दोनों के फैक्टर एक साथ, ट्वेल्व और सिक्सटीन के। ट्वेल्व के फैक्टर हमने देखा वन टू थ्री फोर सिक्स और ट्वेल्व है, और सिक्सटीन के फैक्टर है वन टू फोर एट और सिक्सटीन, ठीक है ना। अब इसमें से देखिए बच्चों, लाल कर देते कौन कौन से common factor है जो दोनों जगह आ रहे हैं। वन दोनों जगह आ रहा है, टू भी दोनों जगह आ रहा है और फोर भी दोनों जगह आ रहा है, ठीक है ना। तो दोनों जगह आ रहा है मतलब अगर इस प्रकार का अरेंजमेंट किया तो वह दोनों ट्रॉली में कर सकता है, ठीक है ना। तो इसीलिए किसान वन टू या फोर बोरियों को एक कतार में रख सकता है। और इन सब में से सबसे बेहतर व्यवस्था कौन कौन सी होगी ताकि उसका काम आसान हो, जिसमें जगह भी ज्यादा वेस्ट ना हो। देखते हैं, अगर उसने वन बैग को रखा तो वह इस तरीके से रख सकता है, वन इंटू ट्वेल्व, ठीक है ना। अगर वो टू बैग्स को रखता है तो ऐसे रख सकता है सिक्स इंटू टू करके, छह पंक्तियां हर एक में दो दो बैग। और अगर वो तीन पंक्तियां बनाता है चार चार बैग वाली की, तो वो इस तरीके से रख सकता है, ठीक है ना। और अगर वो चार पंक्तियां बनाता है फोर इंटू फोर की, तो वह इस तरीके से रख सकता है, ठीक है ना। तो यह चीज फोर वाला सबसे आसान है क्योंकि वो वह दोनों फैक्टर का बड़ा है, common factors का बड़ा है। तो इसे तरीके से अगर वो रखेगा तो उसे बोरियां गिनने में आसानी होगी, उसे यह चिंता नहीं होगी कि कतार पूरी भरी है कि नहीं, बस उसे कितनी कतार भरी है वो गिनना पड़ेगा। अगर तीन कतार भरी है तो उसे मालूम है ट्वेल्व है, अगर चार कतार भरी है तो उसको मालूम पड़ जाएगा सिक्सटीन है, ठीक है ना।
चलो कुछ उदाहरण इसके और लेते हैं। मान लीजिए उसने फोर फोर की लाइंस बनाई है, ठीक है ना, और वह उसको मालूम पड़ जाता है कि 14 रोज भरी है, तो उसको मालूम है 14 into four equal to fifty six, ठीक है ना। तो हमने 4 क्यों चुना? क्योंकि 12 और 16 के कॉमन फैक्टर्स में 1, 2 और 4 थे और 4 था सबसे बड़ा फैक्टर, ठीक है ना। इसको कहते हैं Highest Common Factor या Greatest Common Factor. वह 12 में भी आ रहा था, 16 में भी आ रहा था, तो हर एक लाइन में उसने 4 भरी तो उसकी जगह भी कम वेस्ट हुई, और वो 12 की ट्रॉली लाया तो भी आसान है, 4 4 4 करके 12 रख देगा। अगर वो 16 की ट्रॉली भी भर के लाया अनाज के बैग से तो रख देगा 4 4 4 4। तो रखना भी आसान, और जब भी गिनना हो तो जितनी रोज भरी है मल्टीप्लाई बाय 4 तो उस-, उतना अनाज की बोरिया उसके गोदाम में पड़ी है, ठीक है ना। तो यदि दो और दो से अधिक नंबरों के सबसे अधिक वैल्यू के common factor को हम निकाले तो उसे हम Highest Common Factor कहते हैं, या संक्षिप्त में HCF। इसे कई लोग GCD भी कहते हैं, Greatest Common Divisor। वो भी सेम चीज हुई। फैक्टर कुछ नहीं होता है, डिवाइजर होता है कोई नंबर का। ग्रेटेस्ट कॉमन मतलब सबसे सा, सारे कॉमन फैक्टर्स में से दो नंबर के डिवाइजर में से सबसे बड़ा, तो उसको GCD कह सकते हैं या HCF कह सकते हैं, ठीक है। चलिए कुछ उदाहरण लेते हैं। 14 और 28 के HCF निकालते हैं। 14 के फैक्टर होते हैं निकालने के लिए 14 into one equal to fourteen, seven into two equal to fourteen, तो फैक्टर्स हो गए 14 के 1, 2, 7 और 14, और 28 के फैक्टर हो गए 1, 2, 4, 7, 14 और 28, ठीक है ना। तो दोनों को एक के बाद एक लिख दो और फिर उसमें से कॉमन फैक्टर्स निकालो, उनको रेड कर दो। 1 1 दोनों जगह है, 1 तो सभी के फैक्टर होता है जैसे अपन ने देखा था, 2 2 हो गया, 4 एक ही जगह पे है, 7 7 दोनों जगह हो गया, 14 14 दोनों जगह हो गया, 28 एक ही जगह पे है, ठीक है ना। तो इनके कॉमन फैक्टर हो गए 1 2 7 और 14 जो दोनों में है। और हाईएस्ट कॉमन कौन सा हो गया? हाईएस्ट कॉमन हो गया जो सबसे बड़ा इनमें 14। तो HCF of 14 और 28 हुआ 14, ठीक है ना। तो मुझे यकीन है कि आप समझ गए होंगे HCF क्या होता है। और आपने पिछले लेसन में मल्टीपल्स के बारे में भी सीखा था, तो फैक्टर और मल्टीपल्स दोनों ही मल्टीप्लिकेशन से संबंधित है।
कंफ्यूज हो गए? चलिए देखते हैं क्या ये फैक्टर है कि मल्टीपल। फैक्टर्स वे नंबर्स है जिनका आप किसी संख्या को पाने के लिए मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे 6 को पाने के लिए हम 2 और 3 को मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसलिए 2 और 3 6 के फैक्टर्स हैं। और मल्टीपल्स क्या है? एक नंबर को दूसरे से मल्टीप्लाई करने पे जो दूसरा नंबर मिलता है उससे मल्टीप्लाई कहते हैं। तो वही उदाहरण लेते हैं, 2 मल्टीप्लाई बाय 3 इक्वल टू 6, पर इसमें क्या हुआ, 3 का मल्टीपल हुआ, यानी 3 को 2 बार मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 आ जाएगा, तो 6 3 का मल्टीपल हुआ, ठीक है ना। तो यह फर्क है मल्टीपल और फैक्टर्स में। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, फिर मिलेंगे, बाय बाय।